चाकू की नोक पर लूटमार करने वाले फरार तीन आरोपियों में से प्रमुख आरोपी को durg पुलिस ने धर दबोचा है। वहीं अन्य दो आरोपियों की तलाश की जा रही है। durg के राजीव नगर वार्ड निवासी डोमेंद्र प्रसाद देवांगन के साथ बीती रात तीन लोगों द्वारा चाय नाश्ता की दुकान पर घुसकर जबरन गाली गलौज कर चाकू की नोक पर गले में रखे करीब चार हजार रुपए और मोबाइल फोन से यूपीआई पिन के माध्यम से करीब चौवालीस हजार ट्रांसफर कर मोबाइल लेकर फरार हो गए थे। तीनों आरोपियों में से एक सैफ ईरानी को मोहन नगर थाना पुलिस ने धर दबोचा है। बता दें, चाकू टिकाकर चौवालीस हजार रुपए की लूट को अंजाम देने वाले मुख्य आरोपी को मोहन नगर पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया है, जहां से उसे न्यायिक रिमांड पर जेल भेजा गया है। आरोपी के पास से पुलिस ने लूट के एक हजार रुपए और धारदार चाकू को बरामद किया है। इस मामले में प्रार्थी डोमेंद्र प्रसाद देवांगन, जो कि राजीव नगर वार्ड दो का निवासी है, थाने में पहुंचकर शिकायत दर्ज कराया था। इसके बाद एक्शन में आई durg पुलिस ने गंभीरता से इस मामले को लेते हुए टीम बनाकर आरोपी की खोजबीन शुरू की और आखिरकार आरोपी को घेराबंदी कर धर दबोचा। पूछताछ में आरोपी ने घटना को अंजाम देना स्वीकार किया है। साथ ही मामले में दो फरार आरोपियों की तलाश पुलिस कर रही है। मामले को लेकर एडिशनल एसपी ने प्रतिक्रिया दी।
नगर का मामला है। ये प्रार्थी के द्वारा शिकायत की गई थी थाने में आकर कि एक जो पद्मनाभपुर का वो जो बदमाश है सैफ ईरानी करके, वो व्यक्ति आया है और उसके साथ वो चाकू के नोक पर चालीस हजार से अधिक रुपए उसे ज़बरदस्ती ले गया है लूट करके। तो थाने में सूचना मिलने पर तत्काल उस पर एफआईआर किया गया और टीम रवाना किया गया, उसकी घेराबंदी करके गिरफ्तारी की गई है और आरोपी अभी फिलहाल गिरफ्तार है। माननीय न्यायालय में उसको पेश कर दिया गया है।
ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.